हेलो स्टूनेंट्स असी आज करन जा रहे हैं रियलिजम एफिलोस्फी ओफ रियल्टी जीनु पंजाब बीच वास्त्विक वाद क्या देने ता ए असलियत दी स्टड़ी करन वाड़ी फिलोस्फी है मौडरन फिलोस्फी है जड़ी देख दिया कि व्यक्ति है जड़ा ओहो समाज दे विचे या यूनिवर्स दे विचे किते स्टेंड कर दा ते ओधी सोच किया साइंटिफिक आउटलुक वाड़ी फिलोस्फी है ता इकी करके असी अग्ये इस दा जड़ा जो भी इस दा कंसेप्टों करांगे फिलोस्फी फरे जानांगे की है की ये चीज ता एस दे रिगार्डिंग असी सबतों पहला इदा मिनी करांगे प्रिंसीपल्स करांगे इस दे की केड़े केड़े सी दांतांद उत्ते फिलोस्फी चली या विचारतारा चली या एस तो वाद फिलोस्फी दी निगानाल सी एस विचारतारा नू देखांगे सब तो बहला साड़े कोड है मीनिंग ओफ रियलिजम साननों कोई भी विचारतारा जननान तो पहला ओस वादे जहनन चाहिदा कि असल भी चीजा जाड़े की थो निकल की आई है जागे विचारतारा जड़े की थो निकल की आई है तह ए जढ़ा रियलिजम हाद छेड़े 2 लेंगुजिज तो आसी देख दिया The word realism is derived from two different languages. First of all, the word realism is derived from the Greek word R-E-S-R-A-S which means real which further is related to object. ताह ए ग्रीक पाश्यादे शवत तो निकल के बनियाएं जीदा मतलवा असल अग्येदा मतलवा जेडा वस्तानार स्वंदत होवे जब वस्तु नार जदिखाई देन वड़ी चीज नार स्वंदत होवे Thus, realism is an outlook about the existence of an object एसलिए realism की एक एस्तरान दा आउटलुका जेडा अब्जेक्ट दी अग्जिस्टेंस नू मन दाए किसे वी वस्तु दी होंद नू मन दाए according to which the objects of the word are real as they appear to us ता realism दे according की एक चीज जाने वस्ताने संसार दे विच असल ने जिवें उसानू दिखाई दन दियाने जे कोई चीज सानू दिखाई दन दिया तो हैगी या जेड़ी नहीं दिखाई दन दिट में जो नहीं हैगी knowledge acquired by senses is true जेड़ी यसी ग्यान इंदरिया नहीं ग्यान हसल कर दिया वो असल ग्याना में जसी दिखाई दे नहीं चीज जाना ग्यान हसल कर दिया तो कि या true knowledge Secondly, the term realism comes from latin realistice, realistice तो निकल के सामने आया, who is to be really, real, जो भी असलियत होवे, ओ ही असल संसार Realism is a philosophy that assumes that there is a real external world can be recognized जेड़ी वास्तविक वाद दी philosophy जा दर्शन एह मन के चल दा कि एक ऐस्तरा दा वारी संसार जिसनों पहचाने जा सके ओ ही असल है, जा आसी कहलिए जेड़ संसार चसी रहने हैं, जिनों उसी जान देयां, जीदे वारे जीदे वारे जीदे वारे जी पहचान कर सके देयां वही रियल है इस तो एदर जा ओदर दा कोई भी जड़ा संसारा हो रियल नहीं है कार्टर गुट दी डेफिनेशन करांगे थे यसी रियलिजम इस दे डॉक्ट्राइन देट अब्जेक्टिव रियल्टी आफ दा मैटेरियल यूनिवर्स एक्जिस्ट इंडिपेंडेंट्ली आफ दा कॉंशिस माइंड जैसी गल करिये की जड़ा यूनिवर्स जा जो फिजिकल नेचर जा माटेरियलिस्टिक जड़ा वार्ड ओहों साड़े कॉंशिस माइंड दे जड़िया हो उपजा असी देख देयां सुन देयां जा महसूस कर जा एक्स्पीरियंस लेनने या ता ओही चीज्जां जड़ियां ने रियल चने ता इस तो इलावा कोई भी रियल्टी नहीं एसी गा मेनिंग अग्गे साड़े कोड हन प्रिंसीपल्स ओफ रियलिजम केड़े केड़े से दानता दे उते हैं विचारता रहा टिकी हो या वास्तिक वाद दी विचारता रहा नंबर एक ते इंफेसिस ओन फिजिकल आस्पेक्ट ओफ यूनिवर्स सब्तों पहला है जोर्दंदे ने की जड़ा फिजिकल आस्पेक्ट यूनिवर्स दा हो ही रियल मींज पौतिक वाद्धी संसार दे उते जोर्दन देने पहला सिधानताई हो गया दूसरा है युनिवर्स इस इंडिपेंडेंट आफ माइंड जेड़ा युनिवर्स जा ब्रेमंड ओहो मांतुस तुंतर मींज युनिवर्स एक्जिस्ट कर रहा है जरूरी नहीं के साधी वि ते आइडियास जेड़े ने हो बाद जने है अगे हागा रियालिटी इस रियल जो ही दखाई दन दा हो ही रियल है नेक्स्ट सोल और गॉड आर फ्रेग्नमेंट ओफ इमेजिनेशन आत्मा ते परमात्मा ने जेड़े ओहो सिर्फ कल्प नामा दी उपज ने इस तो इलाव एक उज नी फिर है इंफिसी ऑन प्रसंट लाइफ शोंच लाइफ एक प्रसंट लाहिफ यठेश न्दैन ते इनियौा ऑ और फो इस त॥य़्छ मेंज्ट लाइफ। सच्चा ओही नॉलेज दा सोर्स होर हुशनी है फिर है मैनी सुप्रीम जड़ा मनुख खा ओह हो उत्तमा ता मनुख ही इंपोर्टेंट है नेचर उसते पिछे या फिजिकल जड़ा वार्ड हो भी उसते पिछे या फिर है नॉलेज ऑफ अबजेक्ट्स इस डायरेक्ट जेड इंडाय मींच जो सानु दिखा इदन दो ही नॉलेज अ इंडारक्ट दा मतलवे हुंदा कि जो छुपी होई चीज हुँदिया जिना वर यससे सुन सकते या देखनी सकते ओचीज दिगाले नी कर दे ता नॉलेज किया सिद्धिया जो चीजां दिखा इदन दिया ने ओही पर नॉलेज दे वी फिर अगर नॉलेज दाजनाट इफेट्ट अव्जेक्ट और इट्स क्वालेटीज जो जड कज आन वस्तुअं धियां क्वालेज दे विच्छ जां वस्तुअं देविक्छ इफेक्ट्ट नहीं इंडा उना नो चैंज नहीं कर दो जो जुड़ी सेंट्र ओफ रियाल्टी जेड़ा पदार्थ वो असलियत दे सेंट्र विच्छ पदार्थ दे आलेदवाले ही सारी जड़ी संसार्दी रियाल्टियों को मदिया फेर है रियलिस्टिस डू नाट बिलीव इन गॉड जड़े वास्तिविक्ता बादी ने ओहो परमात्मा विच विश्वाश नहीं कर दें नेक्स असी करांगे रियलिसं मीद। फिलोस्फी फिलोस्फी दे विच वास्तिविक बाद क कीया एदे विच तिन तरिक्या आज़ी देख दिजू ने सब्सक्राइबल अर्प। वहलां मेताफ़ीशिकस मंदे ने ही रियल्टी दा सोर्स फिर एक्स्टरनर वार्ड वर्ड ओफ अब्जेक्ट्स नॉट आइडियाज जिड़ा बारी संसार ओहो वस्तों अदा संसारा आइडियाज दानी है ता यह संसार दी असलियता फिर हैगा वी कैन रेकोगनाईज यूनिवर्स ओन दा बेसिज आइडियाज दे पहचान सकते हैं फिर है सोल एंड गॉर्ड आर ओंली इन इमेजिनेशन आफ परसंस माइंड आत्मा दे परमात्मा ने जड़े हो सिर्फ बंदे दे माइंड दी इमेजिनेशन न एस तो इलावा रियाल्टी ज कुछ नी अगे है अपेस्टोमोलोजी इन रियलिजम जड़ी स्टड़ी आफ नौलेज आफ नौलेज आ वास्तिमिक बाद विच ओ कित्थे स्थान रख दिया एदे विच शी करांगे वी नो दा रियल अपचेप्ट अजिस्ट ता नौलेज की आफ नौलेज की आफ यह जड़ी दि जिस्टेंस एंड इट शुड़ी सच्ड जड़ी नौलेज आ ओह पहला ही मजूद आ ते ओस नौ सर्च कीता जान दाई सर्च कीता जाना चाहिदाई नेक्स्ट एंड सेंसिज आर ट्रू डोर्ज आफ नौलेज जड़ी अग्यान इंद्रिया ने ओहो नौलेज लेंड दे सच्चे दरवाज्ये ने अगे हैगा एक्जियोलोजी इन रियलिजम वास्तविक ताबाद दे अनुसार वैल्यूज दी स्टड़ी की या वैल्यूज की ने वास्तविक ताबाद वीच दू नौट बिलीव इन स्पिर्चुल वार्ड अध्यात्मक संसार वीचे है विश्वाश नहीं कर दे रियलिस्टर फैवर्ड इन डिसकवरिंग वैल्यूज इन स्टोशेल लाइफ जड़े वास्तविक वादी ने ऑाफों वैल्यूज नौग स्टोशेल लाइफ दे वीच परटी एंड कमफर्ट इन शोशल लाइफ ता रियलिजम जड़ाओ हो एस्तरां दियां वेल्यूज दे विच्छ अधर्शां दे विच्छ नियमा दे विच्छ जांसिदांतां दे विच्छ विश्वास नहीं रख़दा जेड़े सान्नू पातिक ता जां पातिक संपन्दा समाजिक जीवन दा अराम नहीं दे सकते ता इस तरह नार इना दा जड़ा कंसेप्ट वेल्यूज दा ओ खत्म हुंदाए ता साड़े आज दे तिन टॉपिक्स ही जड़े मीनिंग प्रिंसिपल्स एंड फिलोसफी ए खत्म हुंदे ने ता इना दिन आड यसी अगलियां फि वीडियोज ता त्यान देखो ते अपना कंसेप्ट क्लिये करो ओके थेंक्स थेंक्स थेंक्स